Hello and welcome to your favourite channel BRAINO SOLUTIONS। देखो बच्चों, इस वीडियो में हम लोग करेंगे सेक्शन ए। इसमें तुम्हारे ट्वेंटी क्वेश्चन है, ईच कंटेन वन मार्क क्वेश्चन, ठीक है, सारे वन मार्क क्वेश्चन है, ठीक है, क्लियर। देखो फर्स्ट वाला ये कह रहे हैं which one is true for three rational numbers. तुम्हारे पास तीन रैशनल नंबर हैं ए बी एंड सी, ठीक है। तो हमको पता है बच्चों के A plus B plus C is equal to A plus B plus C, ठीक है, ये हमें पता है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, ठीक है। तो यहाँ पर तो ये कह रहे हैं दिस इज फॉल्स, ये कह रहे हैं ये फॉल्स, इसका मतलब ये स्टेटमेंट तुम्हारा ट्रू नहीं है, ठीक। सेकंड पे आ जाओ, ये स्टेटमेंट तुम्हारा गलत है, इधर आ जाओ सेकंड वाला बी पार्ट पे, इस पे यहाँ पर है तुम्हारे पास A minus B minus C is equal to A minus B minus C, ठीक है। तो बच्चों हमें पता है कि जब भी ब्रैकेट तुम ओपन करोगे तो ये क्या हो जाएगा, A minus B minus minus plus C, ठीक है। ये ये नहीं रहेगा ना, ये क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। इसका मतलब ये स्टेटमेंट अगेंस्ट तुम्हारा फॉल्स है। इस वाले स्टेटमेंट पे आ जाओ तुम सी पर, यहाँ पर ये कह रहे हैं A minus B is not equal to B minus A, तो दिस स्टेटमेंट इज ट्रू, ये स्टेटमेंट तुम्हारा ट्रू है। क्यों? अगर लो सपोज करो टू माइनस फोर, ये क्या फोर माइनस टू के इक्वल है, तो यहाँ पे आंसर तुम्हारा माइनस टू है, यहाँ पे आंसर टू है, इसका मतलब ये दोनों इक्वल नहीं होंगे। So this statement is true, ठीक है। आगे प्रोसीड ही नहीं कर रहे हैं हम, ठीक है। चलो अब आ जाओ इसके बी पार्ट सेकंड क्वेश्चन पर। यहाँ पर ये कह रहे हैं if two x minus four equal to four x, अगर two x minus four four के फोर एक्स के इक्वल है तो एक्स की वैल्यू बताओ। क्या करोगे, ये टू एक्स उठा के मैं इधर ले आऊँ तो ये माइनस टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। ये four x minus two x कितना हो जाएगा, टू एक्स, क्लियर। अब क्या करोगे तुम, ये टू उठाओ यहाँ पे लिया डिवीजन में, ठीक है, तो ये हो जाएगा माइनस टू, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी तुम्हारी, माइनस टू, ठीक है, क्लियर है। अब आ जाओ इसके थर्ड क्वेश्चन पर। यहाँ पे जो ऑप्शंस हैं वो है तुम्हारे पास स्क्वायर, रॉम्बस एंड पैरेललोग्राम। यहाँ पे समझो ये क्या पूछ रहे हैं तुमसे, ये कह रहे हैं ऐसा ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वाड्रिलेटरल बताओ जिसके डायगनल्स जो होते हैं, ठीक है, वो इक्वल होते हैं, बाइसेक्ट करते हैं और परपेंडिकुलर नहीं होते हैं, ठीक है। तो देखो स्क्वायर में बच्चों डायगनल्स इक्वल भी होते हैं, मतलब ए बी सी डी अगर है तुम्हारे पास तो स्क्वायर के जो डायगनल्स होते हैं A C equal to B D होता है, ठीक है। और ये सपोज पॉइंट है ओ, ठीक। बाइसेक्ट का मतलब क्या होता है कि D O equal to O B, ये भी होता है, ठीक। और परपेंडिकुलर का मतलब क्या है, यहाँ पे जो कट हो रहा है, ये वाला जो एंगल बन रहा है तुम्हारा 90 डिग्री एंगल बने। तो बच्चों स्क्वायर में ये तीनों चीज़ें होती हैं, तो यहाँ पे आंसर स्क्वायर तो है नहीं, क्योंकि ये कह रहा है दे आर नॉट, वर्ड आया है नॉट का, ठीक, तो स्क्वायर में तो भाई ये तीनों चीज़ें, स्क्वायर इसका ऑप्शन नहीं है। अब आ जाओ तुम रोम्बस में, ठीक है। रोम्बस के शेप देखते हैं ज़रा सा हम। रोम्बस ऐसा होता है, रोम्बस में भी बच्चों ये तीनों चीज़ें होती हैं, डायगनल्स इक्वल होते हैं, बाइसेक्ट करता है मतलब A O equal to O C होता है, और ये एंगल भी 90 डिग्री होता है। लेकिन पैरेललोग्राम में क्या होता है बच्चों, पैरेललोग्राम में जो है ये 90 डिग्री एंगल नहीं बनता है। अगर मैं पैरेललोग्राम बनाऊं तो डायगनल्स इक्वल तो होते हैं, ठीक, बाइसेक्ट भी करते हैं, लेकिन ये जो एंगल है ये 90 डिग्री नहीं बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो तुम्हारा आंसर आएगा दैट इज पैरेललोग्राम, ठीक है, क्लियर है। अब आ जाओ इसके क्वेश्चन नंबर 4 पे। देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर 4 में कह रहे हैं maximum possible exterior angle of a regular polygon is, ठीक है। तो बच्चों मुझे अगर मैक्सिमम एक्सटीरियर एंगल चाहिए तो मैं क्या करूँगी, मिनिमम इंटीरियर एंगल लूँगी, ठीक है। तो हमें पता, देखो 1 मार्क क्वेश्चन है तो सॉल्यूशन की ज़रूरत नहीं है, बस खाली इसमें तुम्हें टिक लगाना है, ठीक है। तो क्या करोगे बच्चों, तो सबसे छोटा जो पॉलीगन इंटीरियर एंगल जिसका होगा वो कौन सा होता है बच्चों, एक ट्रायंगल होता है, है ना, इक्विलेटरल ट्रायंगल, जिसमें सारे एंगल कितने होते हैं, 60 डिग्रीज होते हैं, ठीक है बच्चों। इससे छोटा तुम कोई भी रेगुलर पॉलीगन नहीं बना सकते हो जिसमें सबसे छोटा जो है तुम्हारे इंटीरियर एंगल हो। तो अगर तुम्हारा इंटीरियर एंगल 60 डिग्रीज है तो एक्सटीरियर एंगल बताओ बच्चों कितना हो जाएगा, ये तुम्हारा हो जाएगा 180 माइनस 60, जो हो जाएगा 120 डिग्रीज, ठीक है, क्लियर है। अगर कोई पूछे सबसे जिसका सबसे बड़ा एक्सटीरियर एंगल होगा वो क्या फिगर बन के आएगा, तो that will be a equilateral triangle, ठीक है, क्लियर है। और इसका एक्सटीरियर एंगल कितना हो जाएगा सबसे बड़ा, 120 डिग्रीज, ठीक है, आगे समझ में। अब आ जाओ तो इसके क्वेश्चन नंबर 5 पर। यहाँ पे ये कह रहे हैं which is the smallest 3 digit perfect cube. तो हमें पता है बच्चों ये तो देखो 7 का हो जाएगा, ठीक है, तो 7 तो बड़ा हो गया। अगर इस पे आओ ज़रा सा 5 पे आओ तो 5 5 ज़ा 25 इंटू 5 125, ठीक है, ये तो बड़ा, ये 729। सबसे छोटा इन तीनों में से जो परफेक्ट क्यूब है वो कौन सा है, 125। किसका क्यूब है ये, 5 का क्यूब है, ठीक है, क्लियर है। सॉल्यूशन की ज़रूरत नहीं है क्योंकि 1 मार्क क्वेश्चन है। अब आ जाओ तुम क्वेश्चन नंबर 6 पर। ये कह रहे हैं the number of digits in the square root of, ये तुम्हारे पास नंबर गिवन है, ठीक है, इसका जो स्क्वायर रूट निकलेगा उसमें कितने डिजिट्स होंगे, क्या फॉर्मूला है, काउंट करो ज़रा, 1 2 3 4 5 6 7, 7 डिजिट है यहाँ पर, मतलब ऑड नंबर ऑफ डिजिट्स है, तो इसके लिए फॉर्मूला लगेगा एन प्लस वन बाय टू।
एन क्या है? नंबर ऑफ डिजिट्स। यहाँ पे कितना हो जाएगा? Seven plus one by two हो जाएगा एट बाई टू, मतलब फोर। तो इसके स्क्वायर रूट में चार डिजिट्स होंगे। अगर मैं कहूँ बच्चों यहाँ पर सपोज करो एक ज़ीरो और लगा दो, तो अब कितने डिजिट्स हो गए? आठ डिजिट हो गए। अब क्या फॉर्मूला लगेगा? ये क्वेश्चन है नहीं पर मैं अलग से तुम्हें दे रही हूँ। अगर तुम्हारे पास अब यहाँ पर इवन नंबर ऑफ डिजिट्स हैं, अब फॉर्मूला लगेगा एन बाय टू, ठीक है। ये कितना हो जाएगा? एट डिवाइड बाय टू मतलब फोर। आंसर तब भी फोर ही आएगा। क्लियर? अब आ जाओ इसके क्वेश्चन नंबर सेवन पर। चलो बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवन में ये कह रहे हैं which the following number is a perfect cube, ठीक है। तो उसके लिए कैसे देखेंगे? सबसे पहले यहाँ देखो बच्चों, सिक्स क्या है? परफेक्ट क्यूब नहीं है। मैं अगर two into two into two करती हूँ तो भी मुझे एट मिलता है, तो सिक्स तो नहीं आ रहा, ठीक, इसको तो छोड़ ही दो तुम। इधर आ जाओ, यहाँ पे बच्चों देखो एक चीज़ दूसरा में ये भी देखेंगे कि तीन ज़ीरो है, परफेक्ट क्यूब है ना। तो अगर मैं टेन को लेती हूँ, ten into ten into ten, तो मुझे सबसे पहले तीन ज़ीरो तो ज़रूर मिलेंगे, ठीक। तो यहाँ पर तीन ज़ीरो तो मिल गए हमें। अब टू देखो, क्या ये किसी नंबर को मल्टीप्लाई करती हूँ तो टू आते हैं, तीन दफ़ा मल्टीप्लाई करने पे तो नहीं, ये भी परफेक्ट क्यूब नहीं है। इधर आ जाओ, एट थाउजेंड पे आ जाओ। एट थाउजेंड पे एक तो बच्चों मुझे मिल गया तीन ज़ीरो, एक दो तीन, तो ये हो सकता है, एक चांस है, ये हो सकता है। एट देखो, एट हो जाएगा two into two into two, ठीक है, इसका मतलब टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, तो यहाँ पर ये कितना हो जाएगा, eight thousand can be written as twenty into twenty into twenty, ठीक है। तो देखो हमने बहुत बड़ा सोल्यूशन करते एक एक को निकालते हमने कितनी जल्दी पता लगा गए कौन सा परफेक्ट क्यूब इनमें से हो सकता है। This will be your answer, ठीक है, क्लियर। अब ये कह रहे हैं the square of two point one, इस क्वेश्चन नंबर एट में, सॉल्यूशन एट में क्या कह रहे हैं, टू पॉइंट वन का स्क्वायर कितना हो जाएगा। तो देखो बच्चों थोड़ी देर के लिए डेसिमल भूलो, twenty one into twenty one करो, ये हो जाएगा फोर फोर वन, ठीक। अब डेसिमल लगाओ, यहाँ पर कितने हैं, एक डिजिट के बाद डेसिमल, एक डिजिट के बाद डेसिमल, मतलब दो डिजिट के बाद डेसिमल लगाना है, तो काउंट करो, यूनिट प्लेस से शुरू करो, वन टू, दो डिजिट के बाद डेसिमल लगा दो, ठीक है, क्लियर है। आगे समझ में कुछ नहीं करना होता, सिंपल। लगता है बच्चों को भाई डेसिमल का कैसे मल्टीप्लिकेशन है, कुछ नहीं, डेसिमल थोड़ी देर के लिए भूलो, नॉर्मल मल्टीप्लिकेशन करो, जितने भी डिजिट्स के बाद डेसिमल आ रहा है दोनों को ऐड कर लो, तो एक इधर एक इधर, वन प्लस वन टू, दो डिजिट्स के बाद डेसिमल लगाओ, तो ये आंसर will be four point four one, ठीक है। अब आ जाओ तुम क्वेश्चन नंबर नाइन पे इसके।
ये कह रहे हैं the expression one raise to minus one into five raise to minus one raise to minus one किसके इक्वल है? क्या करो सबसे पहले अंदर वाले को three raise to power minus one है तो सबसे पहले क्या करते हैं, नेगेटिव हटाओ। अपनी लाइफ से भी सबसे पहले नेगेटिव चीज़ें हटानी चाहिए ना, ऐसी सबसे पहले यहाँ से हटाओ, है ना। ये हो जाएगा one by three into one by three raise to the power minus one, ठीक। ये हो जाएगा one upon fifteen raise to the power minus one. अब क्या करोगे, क्योंकि माइनस वन है, माइनस को हटाना होगा तो क्या करोगे तुम, इसका आंसर आ जाएगा fifteen raise to the power one. यही तो होता है, न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर बनाते हैं, डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर। वन है इसको हटा दो, सो ये आंसर will be fifteen. ठीक है बच्चों, अब आ जाओ इसके क्वेश्चन नंबर टेन पर। देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर टेन में कह रहे हैं multiplicative inverse of ten to the power hundred. ठीक है, तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स का मतलब क्या होता है, A into one upon A is equal to one. मतलब दो ऐसे नंबर्स बताओ जिसका मल्टीप्लिकेशन वन आए। ठीक है, तो थ्री का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा, क्या आंसर वन आए, वन अपॉन थ्री। ठीक है, आगे समझ में। और वन अपॉन फाइव का अगर मैं तुमसे मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कहूँगी तो तुम कहोगे फाइव। ठीक, ऐसे यहाँ पर तुम्हें ten to the power minus hundred का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स बताना है। तो देखो इसको लिखेंगे कैसे, ten to the power one upon ten to the power hundred लिख दिया है कि नहीं। इसमें मैं क्या मल्टीप्लाई करूँ कि तुम्हारा आंसर वन आए। तो इसका क्या तरीका है बच्चों, अगर ये पावर इसकी पॉजिटिव है तो नेगेटिव कर दो, अगर नेगेटिव है तो पॉजिटिव कर दो, वही इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स हो जाएगा। मतलब यहाँ पे ten to the power hundred से मल्टीप्लाई होगा तो आंसर वन आएगा। ट्रिक क्या है, बगैर इतना भी करे कि अगर यहाँ पे माइनस है तो इसका आंसर हो जाएगा ten to the power hundred. ठीक है, पॉजिटिव आंसर लिख दो, that will be the answer. अब आ जाओ, ये कह रहे हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन में what is the additive identity. Additive identity क्या है बच्चों, बताओ ज़रा सा। एडिशन की, for addition of rational numbers, answer eleven. ठीक है, मतलब क्या अगर मैं थ्री में ज़ीरो ऐड करती हूँ तो मुझे क्या मिलेगा, zero plus three equal to three, है कि नहीं। तो एडिटिव आइडेंटिटी होती है तुम्हारी ज़ीरो। ज़ीरो को किसी भी नंबर में ऐड करो तो you will get the same answer, है ना। चलो अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे। ये कह रहे हैं which the following is not a linear equation. तुम कहोगे दोनों लीनियर इक्वेशन है, है ना, दोनों में एक्स की पावर वन है, है कि नहीं, तो ये लीनियर इक्वेशन है। तो बच्चों इक्वेशन में इज इक्वल टू आता है, ये लीनियर इक्वेशन नहीं है। ठीक है, आगे समझ में। तो यहाँ पे तुम्हारा आंसर आ जाएगा बी। अगर यहाँ पर तुम्हारा इज इक्वल टू को कुछ भी होता तो ये अब ये लीनियर इक्वेशन बन जाती। ठीक है, सिंपल। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे।
देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर थर्टीन में कह रहे हैं the number of sides in a regular polygon is fifteen ठीक है तो तुम्हें measure of each exterior angle बताना है। तो हमें पता है number of sides into each exterior angle जो उसका मेजर होगा कितना होता है, थ्री सिक्सटी डिग्रीज होता है। ये फॉर्मूला हमें पता है। यहाँ पर नंबर ऑफ साइड्स कितनी है, फिफ्टीन है, तो तुम एक्सटीरियर एंगल का मेजर निकाल सकते हो, थ्री सिक्सटी डिवाइडेड बाय फिफ्टीन कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर। ठीक है, तो यहाँ पे जो तुम्हारा आंसर आएगा that will be twenty four. ठीक है, ये फॉर्मूला याद है सब बच्चों को, ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, number of sides into exterior angle कितना है, थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी डिग्रीज। ठीक, चलो अब चलो आगे। ये कह रहे हैं what is the length of the diagonal of rectangle. एक रेक्टेंगल है बच्चों, अब हम करें क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। ऐसा हो गया रेक्टेंगल जिसमें एक साइड फोर है, एक साइड थ्री है, तुमको ये डायगोनल का मेजर निकालना है। ठीक है, तो यहाँ पर देखो बच्चों एक राइट एंगल ट्रायंगल निकलना है, है ना। ठीक, तो ये वो पाइथागोरस थ्योरम लगाओ, ए बी सी, तो ए सी कितना हो जाएगा, ए सी का square is equal to A B square plus B C square. ये हो जाएगा थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर, थ्री थ्री ज़ा नाइन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। ए सी का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव है तो ए सी कितना हो जाएगा, अंडर रूट ट्वेंटी फाइव मतलब पाँच सेंटीमीटर। ठीक है, तो यहाँ पे तुम्हारा आंसर आ जाएगा फाइव सेंटीमीटर्स। ठीक, क्लियर, आसान है क्वेश्चंस। ठीक है, अब आ जाओ, क्वेश्चन आसान नहीं, क्वेश्चन ट्रिकी है, लेकिन तुम लोग अच्छे से पढ़ाई करोगे, अच्छे से समझोगे तो आसानी से कर लोगे। ठीक, चलो, what is the ones digit of the cube of, ये कह रहे हैं ट्वेंटी थ्री का क्यूब निकालो, जिसमें उन्हें नंबर से मतलब नहीं है, खाली वंस डिजिट बता दो बस। तो मैं क्या करूँगी, खाली वंस डिजिट वाला नंबर मल्टीप्लाई करो, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, मतलब लास्ट में क्या आ रहा है सात, तो इस नंबर के लास्ट में आ जाएगा सेवन। ठीक है, क्लियर है। अब आ जाओ आगे। अब बच्चों जो सेक्शन बी है तुम्हारा वो हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। ठीक है बच्चों, तो उसके लिए अगर तुम लोग को सेक्शन ए अच्छा लगा और तुम लोग को सेक्शन बी चाहिए होगा तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जाके बताना, ताकि फिर मैं अपलोड कर दूँगी। ठीक है, क्लियर है। दूसरी बात ये, तुम लोग के एग्जाम्स हो रहे हैं बच्चों, टेंशन नहीं लेना। बहुत सारे बच्चे मुझे कमेंट करते हैं कि मैम हम बहुत डिप्रेशन में हैं, बहुत परेशान हैं। तो बच्चों ये उम्र डिप्रेशन की नहीं होती है। डिप्रेशन क्या चीज़ होता है, ठीक है, तुम लोग का मकसद है पढ़ाई करना, ठीक, तैयारी करो, मेहनत करो। रिज़ल्ट नहीं आता है, मानो नंबर आगे पीछे हो गए तो उससे ऐसा नहीं है ज़िंदगी तुम लोग की ख़त्म हो गई। ठीक, कोई ये मत बोलना कि हम तो भाई मुझे नहीं अच्छा लगता, तुम लोग ये बोलते कि हम डिप्रेशन में हैं। ठीक है बच्चों, और सिर्फ तुम लोग मेहनत करो, नहीं नंबर आ रहे हैं तो उससे तुम्हारी ज़िंदगी अभी एंड नहीं हो जाती, ज़िंदगी अभी बहुत आगे है और मार्क्स नहीं डिसाइड करेंगे तुम कहाँ स्टैंड कर रहे हो, ठीक है। लाइफ में आपको अगर, ठीक है, बेसिक चीज़ें अच्छी होनी चाहिए, वैल्यूज़ आनी चाहिए तुम लोग को, अच्छे काइंड पर्सन होने चाहिए, वो इंपॉर्टेंट होता है, ना कि तुम्हारे नंबर इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। लेकिन अब मेहनत करना ज़रूरी है, फ़र्ज़ है तुम लोग पर, ठीक है। और बिल्कुल डिसहार्टन मत होना अगर पेपर डिफ़िकल्ट आता है या कुछ आता है। अगर तुम बिल्कुल कूल और काम होके जाओगे तो नहीं भी पेपर आता होगा तो भी कर लोगे। अटेम्प्ट हर क्वेश्चन करो, कोई क्वेश्चन छोड़ के मत आओ, आता है या नहीं आता है, खिचड़ी बना दो, कुछ भी कर दो, करके आना। उससे क्या होता है, हो सकता है इन केस एक परसेंट तुम्हारा सही हो रहा हो, है ना, तुम्हें मार्क्स मिल जाए। बिल्कुल कोरा पेपर छोड़ के आओगे तो वो तो कन्फर्म ज़ीरो मिलेगा, ठीक है। क्लियर है? All the best to you, अच्छे से पेपर करो, तैयारी करो। Thank you for watching BRAINO SOLUTIONS.